मध्य प्रदेश के विदिशा जिला में लाल पठार गांव में कुएं में गिरे लोगों को बचाने का काम जारी है। कुएं में गिरे बच्चों को बचाने के लिए बहुत भीड़ में मिट्टी धंसने की वजह से गिर गई थी। अब तक 19 लोगों को बाहर निकाला जा चुका है और चार लोगों की मौत हो चुकी है। विदिशा के लाल पठार गांव में गुरुवार देर शाम बड़ा हादसा हुआ। यहां शाम को तकरीबन छः बजे एक कुएं में बच्चे के गिरने के बाद उसे निकालने पहुंचे भीड़ की वजह से कुआं भी धंस गया। इसके चलते 20 से ज़्यादा लोग उस कुएं के अंदर गिर गए। अब तक एनडीएफ, एनडीआरएफ और स्थानीय प्रशासन की टीम ने 19 लोगों को बाहर निकाल लिया है। अभी कई लोग लापता है और चार शव बरामद कर लिए गए हैं। कैसे हुआ हादसा? गंजबासौदा के लाल पठार गांव में शाम छः बजे चौदह साल का लड़का कुएं में गिर गया। तकरीबन तीस फीट गहरे कुएं में दस से पंद्रह फीट पानी था। बच्चे के गिरने के बाद लोगों की भीड़ उसे बचाने के लिए कुएं के ऊपर पहुंची। कुएं के ऊपर सीमेंटेड स्लैब से ढका हुआ गया था। लोगों को भीड़ की वजह से अचानक स्लैब टूटा और कुआं धंस गया, जिसके चलते तीस से ज़्यादा लोग कुएं में गिर गए। घटना की जानकारी मिलते ही प्रशासन के तमाम अधिकारी अफसर मौके पर पहुंचे। जेसीबी और पोकलेशन मशीनों के जरिए राहत और बचाव कार्य शुरू किया गया। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने हादसे के उच्च स्तरीय जांच के आदेश दिए गए हैं। मुख्यमंत्री शिवराज ने ट्वीट में कहा, पूरी ताकत से प्रशासन राहत और बचाव कार्यों में लगा है। मैंने इसी स्थान को कंट्रोल रूम बना दिया है। लगातार मैं सीधे राहत एवं बचाव कार्य के संपर्क में हूँ। बेहतर से बेहतर प्रयास करके हम रेस्क्यू ऑपरेशन चलाएंगे और लोगों को बचाने का प्रयास करेंगे। ऐसे और वीडियोज़ के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।